नमस्कार, मैं शेफ प्रमोद कुमार आज एक नया रेसिपी के साथ और अच्छा कबाब के साथ। उस रेसिपी का उस उस डिश का नाम है chicken Aalishan kebab, chicken Alishan tikka भी लोग बोलते हैं। तो आइए हमारे साथ लास्ट तक वीडियो में बने रहें, कैसा बनाते हैं। बहुत अच्छा रेसिपी है, बहुत अमेजिंग रेसिपी है और उम्मीद करते हैं आपको अच्छा लगेगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद। दोस्तों, सबसे पहले आपको Boneless chicken लेनी है और टिक्का साइज़ का चिकन को कटिंग कर लेना है। सबसे पहले आपको कबाब बनाने का INGREDIENTS मैं पहले दिखाता हूँ आपको। सबसे पहले आपको Hang Curd लेनी है और काजू पेस्ट कर लेना है आपको। काजू पेस्ट कर लेने के बाद जिंजर गार्लिक का पेस्ट का ज़रूरत पड़ेगा इस कबाब में, तो जिंजर गार्लिक का पेस्ट कर लें। और सरसों तेल आप एक बाउल में रख लें साइड से। और कस्तूरी मेथी, कस्तूरी मेथी आपको जो ज़रूरत पड़ेगा, Garam masala powder, Garam masala powder और जीरा पाउडर। जीरा पाउडर अगर आप रोस्ट करके करते हैं तो और भी अच्छा होगा। और black salt, white salt, ingredients में दिखा रहा हूँ आपको दोस्तों। आप सबसे पहले INGREDIENTS को रेडी कर लें कबाब बनाते समय। ये आपका कार्नवन पाउडर है, ग्रीन इलायची पाउडर। उसके बाद आपको देगी मिर्च लेनी है, देगी मिर्च पाउडर। अब हम चिकन को मैरिनेट करते हैं सबसे पहला स्टार्टिंग। तो चिकन में ginger garlic paste लेना है आपको पहले, और ब्लैक सॉल्ट, वाइट सॉल्ट स्वाद अनुसार, क्वांटिटी आप अपने हिसाब से देख लें, ज़्यादा ना हो। और इसको अच्छे तरह से मिला करके कुछ देर तक रख लें। जैसे हमने मिला लिया, मिलाने के बाद इसको कुछ देर तक रखेंगे, ज़्यादा नहीं, चार से पाँच मिनट। उसके बाद आपको देगी मिर्च पाउडर डालनी है इसमें। आप अगर स्पाइसी ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे जो रेगुलर चलता है वही डालता हूँ। और ये जीरा पाउडर आपको हाफ टी स्पून डाल लेना है। जी, जीरा पाउडर डालने के बाद इसमें ऑयल, Mustard oil का उपयोग करें, दो स्पून, डेढ़ से दो स्पून Mustard oil आप इसमें डाल दें और इसको अच्छी तरह से मिला लें। इसको अच्छी तरह से मैरिनेशन करने के बाद इसको आप रख लें साइड में बॉल में। इसको मैरिनेशन अच्छे से कर लेना है।
ताकि सॉल्ट अच्छे से चिकन में मिक्स हो जाए। आप देख सकते हैं इस तरह का हो जाएगा आपको मिक्स करने के बाद। दोस्तों चिकन को मिक्स करने के बाद, मैरिनेशन करने के बाद, अब आइए मसाला इसका तैयार करते हैं। और इसका मेन इम्पोर्टेंस मसाला है, तो सबसे पहले कर्ड का यूज़ करेंगे, Hang Curd जो आपको दिखाया था मैंने INGREDIENTS में। दो टीस्पून लेनी है, दो टीस्पून या एक स्पून, बड़ा स्पून। एक काजू पेस्ट है, ginger garlic paste है। आपको सब एक बॉल में मिला लेनी है अच्छे से। Ginger garlic paste डालने के बाद इसमें आप गरम मसाला का उपयोग करें, हाफ टी स्पून। गरम मसाला डालने के बाद एक टीस्पून आप इसमें जीरा पाउडर डाल दें और kasturi methi powder half teaspoon. Kasturi methi powder डालने के बाद इलायची पाउडर, छोटा इलायची का पाउडर डालें इसमें। उसके बाद red chilli powder half teaspoon. उसके बाद इसमें Mustard oil का उपयोग करें। Mustard oil मैंने यहाँ पे मीन्स एक स्पून डाला मैंने, टेबल स्पून। और स्वाद अनुसार नमक, चिकन में भी नमक था और इसमें भी नमक है, तो दोस्तों अपने हिसाब से स्वाद अनुसार ही डालें ताकि ज़्यादा कम ना हो। अब इसको अच्छी तरह से मिला लें, अच्छी तरह से मैश कर लें इसको। वीडियो में लास्ट तक बने रहें, बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही अच्छा कबाब है। ये मसाला मिला लिया मैंने, मसाला इस टाइप का हो जाएगा। उसके बाद चिकन का पीसेस मैंने मैरिनेशन करके रखा था, चिकन का पीसेस को इसमें डाल लेना है मसाला में। और उसके बाद भी इस मसाला और चिकन को अच्छे से मिला लेना है, अच्छे से मैरिनेशन कर लेना है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और अपने फैमिली मेम्बर या फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करें और घर में ज़रूर ट्राई करें, बहुत अच्छा रेसिपी है। अब ये चिकन अच्छे से मैरिनेट हो गया है और मैरिनेशन करने के बाद इसे पाँच से सात मिनट आप इसको इसको नॉर्मल फ्रिज में रख दें, और ताकि इसका जो मसाला जो है एरोमा और चिकन में अच्छे से आ जाए। और फिनिशिंग करने के बाद Lemon juice दो से तीन वेजेस लेमन काट के इसका जूस इसमें डाल दें, ताकि हल्का सा सावर का टेस्ट आएगा इसमें, हल्का सा लेमन से। तो लेमन का ज़रूर प्रयोग करें। पाँच मिनट के बाद इसे आप स्केवर्स में डालना स्टार्ट कर दें, जो जिसमें आप सेकेंगे इसको, सीख को सीख में डाल दें चिकन को अच्छी तरह से।
और देखिए मैंने सीख में आ, सारा चिकन को डाल दिया। आइए अब तंदूर में डालते हैं इसको। दोस्तों तंदूर में आपको कम से कम आठ से दस मिनट सेकना है। आ, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर ना हो तंदूर का। अब ये आलिशान कबाब हाफ डन हो हो गया है। पाँच मिनट मैंने इसको तंदूर में रखा, अब ये हाफ डन हो गया है। अब इसे मैं बटर लगा करके और फिर से तंदूर में डालेंगे। एक कबाब हाफ डन होने के बाद इसे आप दो मिनट के लिए हैंग करके रख दें, कहीं टांग के रख दें, ताकि इसका पानी जो निकल जाएगा। उसके बाद दोस्तों इसे बटर लगानी है। मैंने इसमें बटर डाल रहा हूँ मैं इसमें। बटर डालने के बाद फिर से इसको रोस्ट करना है। ज़्यादा नहीं, तीन से चार मिनट रोस्ट करना है आ, कम टेम्परेचर में। अब ये कबाब रोस्ट हो गया है दोस्तों। आइए मैं आपका सबसे इम्पोर्टेंट जो इसका जो है आलिशान कबाब का मैं दिखाता हूँ आपको। सबसे पहले आपको तीन अंडे का एक वाइट ले लेनी है और चीज़ ले लेनी है आपको, चीज़ ग्रेट करके, और तीन तरह का bell pepper, red pepper, yellow pepper और ग्रीन पेपर डाल करके इसको अच्छे से फेंट लें। फेंटने के बाद चिकन जो आपको दिखाया था मैंने उसको उसमें डाल देना है। इसको अच्छे से धीरे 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 एक साइड में, दोनों साइड में नहीं डालें, एक साइड में उस उस जो एग को, एग और चीज़ और इसमें थ्री पेपर्स बेल पेपर्स मैंने डाला डाला था, उसको इसमें एक साइड से लगा लेनी है अच्छे तरीके से, कहीं पे छूट ना जाए, इसको अच्छे से लगाएं। दोस्तों ये रेसिपी आपको ज़रूर बताइएगा कैसा लगेगा आपको। और इसको अच्छे तरीके से लगा लें, एक को, एक वाइट को, चीज़ को और थ्री पेपर्स को, कैप्सिकम को। और लगाने के बाद इसको थोड़ा सा रोस्ट करना है ताकि एग पक जाए। बस ज़्यादा आप ज़्यादा देर तक नहीं रखें, हल्का सा सिर्फ एग को पकाना है। ये हो गया है, कंप्लीट हो गया है। आपको एक मिनट ही पकाना है, ज़्यादा इसमें नहीं रखें तंदूर में। देखिए कितना सॉलिड लुक आया है दोस्तों। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।